Hello guys, welcome to Maxed. Maxed में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे इमरजेंसी medical technician course के बारे में। तो बहुत सारे लोगों ने हमसे क्यूरी की है कि सर मार्केट में कौन-कौन से कोर्स अवेलेबल हैं, किस कोर्स को करने के बाद ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं और कौन से कोर्स कहाँ से करे जा सकते हैं, उन सब के बारे में हम आपको समय-समय पर वीडियो बनाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को ज़रूर दबा लें। तो आपको कैरियर पर्सपेक्टिव से लेकर के हम सारी इन्फॉर्मेशन देते रहेंगे। बाकी हमारा असिस्टेंट फोरम भी है, आप वहाँ से भी हमसे हेल्प ले सकते हैं। अगर आपको कोई कोर्स करना है या फिर आपने कोई कोर्स कर लिया है, आपको जॉब ढूंढ रहे हो, तो उन दोनों ही कंडीशन में आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल पर भी या फिर हमारे लिंक में जो कमेंट बॉक्स में वहाँ पर भी देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं हम आज का काम। सो, हमारे इस कोर्स का नाम है इमरजेंसी मेडिकल टेक्नीशियन। तो हम इस वीडियो में हम बात क्या क्या करने वाले हैं, इसमें हम बात करेंगे सबसे पहले कि इस कोर्स का नाम क्या है, टाइप, मोड, ड्यूरेशन क्या रहते हैं, उसके अलावा करंट जॉब मार्केट में अवेलेबल हैं या नहीं है और कौन-कौन सी जॉब कहाँ पर अवेलेबल है, इसके बारे में बात करेंगे। Eligibility criteria, admission process, fees, curriculum क्या पढ़ाया जाता है, इन सब के ऊपर बात करेंगे। और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ हम बात करेंगे कि आपको रजिस्ट्रेशन कहाँ से मिलेगा इस कोर्स को करने के बाद, सैलरी क्या रहेगी, कैरियर पर्सपेक्टिव्स क्या रहते हैं, उनके ऊपर भी बात करेंगे। बाकी आपको काम करने का मौका कहाँ पर मिलेगा इस कोर्स को करने के बाद, जब आप काम करेंगे तो वो वर्क क्या होगा और उसमें चैलेंजेस क्या होंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, क्योंकि बहुत सारे हमने यूट्यूबर्स पे देखा है, यूट्यूब पे भी देखा है कि इस सेगमेंट को डिस्कस नहीं करते हैं। तो हम इसमें इसके ऊपर भी बात करेंगे, जो कि कई बार स्टूडेंट का कहना होता है कि जब हमने कोर्स ज्वाइन किया तो हमें नहीं पता था कि उसमें इतने चैलेंजेस हैं। बाकी टॉप कॉलेजेस कौन-कौन से हैं, असिस्टेंट फोरम पे कैसे हम आपकी मदद कर सकते हैं, बाकी मेरा व्यू इस कोर्स को लेकर के क्या है। तो बने रहिए हमारे साथ, पूरा वीडियो जरूर देखिए, इसमें हर चीज़ के बारे में हमने डिस्क्राइब किया है, बहुत डीप में बात की है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम करंट जॉब्स के बारे में। ट्रेंडिंग जॉब में कपूर मेडिकल सेंटर को इमरजेंसी मेडिकल टेक्नीशियन की रिक्वायरमेंट है। उसके अलावा Shri Sai multi speciality hospital हो या फिर I I M T group of college, ये गाज़ियाबाद में है, इनको भी ज़रूरत है। बाकी ये उत्तर प्रदेश में है, इनको भी ज़रूरत है। तो ऐसे ही बहुत सारी जॉब्स, ये तो कुछ जॉब्स हैं, बहुत सारी जॉब्स अवेलेबल हैं। तो इससे आइडिया लगाया जा सकता है कि अभी मार्केट में जॉब्स अवेलेबल हैं। इमरजेंसी मेडिकल टेक्नीशियन अपने आप में ठीक ठाक कोर्स है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले कोर्स डिस्क्रिप्शन में इस कोर्स का नाम है इमरजेंसी मेडिकल टेक्नीशियन। दो साल का प्रोग्राम है, डिप्लोमा प्रोग्राम है। इसका मोड में आप बात करें तो आप हिंदी इंग्लिश दोनों तरह में कर सकते हैं, हिंदी भी थीम ले सकते हैं और इंग्लिश भी। उसके अलावा मोस्टली जो है वो ये इंग्लिश में ही होता है, बाकी हिंदी में डिक्टेशन ज़रूर हो जाता है। और मोड में अगर बात करें ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में आप इस कोर्स को कर सकते हैं। मैं पर्सनली रिकमेंड करूंगा कि आप ऑफलाइन मोड में करें, क्योंकि वहाँ से पर्सनल टच, प्रैक्टिकल और प्रोसीजर में आपको बड़ी हेल्प मिल जाती है। बाकी करंट जॉब की हमने बात करी ली, कहाँ कहाँ पर भी जॉब्स अवेलेबल हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अगर बात करें तो आप 18 साल से ज़्यादा के हैं तो आप इस कोर्स को एनरोल कर सकते हैं। मैक्सिमम एज इसमें कुछ दी नहीं है। एजुकेशन अगर आपने दसवीं सॉरी बारहवीं कर ली है, टेन प्लस टू आपने कर लिया है तो आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो।
और फिजिकल फिटनेस की अगर बात करें तो आपका फिट होना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पर इमरजेंसी मेडिकल आपको प्रोवाइड करानी मेडिसिन, तो उस सिचुएशन में अगर आप ही फिट नहीं हो तो आप जॉब में कैसे काम कर सकते हो। तो उसको लेकर के अलग अलग हाई कोर्ट्स, हर स्टेट के अपने हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के नॉर्म है, वो जो आप जब कॉलेज में जाएंगे तो वो लोग आपको बता देंगे कि किस तरीके से आपको एडमिशन मिल सकता है, डिसेबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। एडमिशन प्रोसेस की अगर बात करें तो आपको मेरिट बेस पर, एंट्रेंस बेस पर और डायरेक्टली फ़ीस के बेस पर एडमिशन मिल जाता है। तो कुछ कॉलेज मेरिट, एंट्रेंस और फीस, डायरेक्टली फ़ीस के बेस पर भी एडमिशन देते हैं। तो अलग अलग कॉलेज की अलग अलग अपने प्रोसीजर्स रहते हैं। फ़ीस की अगर बात करें तो फ़ीस पचास हज़ार से लेकर दो लाख तक रहती है। तो कुछ कॉलेज पचास हज़ार में, कुछ साठ में, सत्तर में, इस तरीके से अलग अलग फैसिलिटीज़ के हिसाब से वहाँ पर करते हैं। उसके अलावा सरकारी सेंटर पर भी आप ये कोर्स कर सकते हो, जैसे कि कौशल विकास योजना के तहत या स्किल इंडिया के तहत भी कोर्स कर सकते हो। करिकुलम में अगर बात करें तो इसमें क्योंकि इमरजेंसी चीज़ें सारी आपको करनी है तो आपको सारा एनाटॉमी पढ़ाया जाएगा, पैथोलॉजी, फिजियोलॉजी, फार्माकोलॉजी, ये सारी चीज़ें पढ़ाई जाती हैं। और उसके साथ साथ फर्स्ट एड प्रोवाइडर के रूप में भी आप काम कर सकते हो, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर पढ़ाई जाएंगी। रजिस्ट्रेशन की अगर बात करें तो जॉब कोर्स करने के बाद आपको कहाँ से रजिस्ट्रेशन कराना होगा, तो मैंने बता ही दिया कि प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, स्किल इंडिया, उसके अलावा भी छोटी मोटी काउंसिल्स रहती हैं, वहाँ से आप एडमिशन करा सकते हैं। सैलरी में अगर हम बात करें तो इसकी सैलरी स्टार्टिंग फेज पर आपको दस, बारह से पंद्रह हज़ार तक मिल जाती है। बाकी आप जैसे जैसे अपनी एक्सपीरियंस को बढ़ाते हैं, अनुभव को बढ़ाते हैं, तो आपको अच्छी सैलरी भी मिलना शुरू हो जाती है और उसके बाद आप चाहें तो अपना भी काम कर सकते हैं। करियर पर्सपेक्टिव में आप शुरुआती दौर में तो ये मेन चीज़ है कि आपको एज ए स्टाफ ही जॉब करनी होती है, फिर आपका जैसे भी स्किल डेवलप होते हैं और उसके साथ साथ आप अपना इंस्ट्रक्टर, सुपरवाइज़र या फिर इंस्ट्रक्शन देने के लिए सारी चीज़ें या फिर ऑनर भी बन सकते हैं। तो इसमें बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ फ़िलहाल अवेलेबल हैं, आप उनको भी एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो आपको अब बात करेंगे कि काम कहाँ मिलेगा, तो इसके लिए आपको एम्बुलेंस में भी काम मिल जाता है, emergency room, casualty room, hospital, okay, उसके अलावा एनजीओ, बहुत सारे एनजीओ जॉब दे रहे हैं, गवर्नमेंट मिनिस्ट्रीज़ भी इसमें बहुत सारी समय समय पर जॉब निकालती रहती हैं। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप कर सकते हो। बाकी इंडस्ट्रीज़ और आप चाहो तो फॉरेन कंट्रीज़ में भी जा कर के काम कर सकते हो। वर्क आपको बता ही दिया मैंने। बाकी चैलेंजेस की अगर बात करें, क्योंकि इसमें इमरजेंसी चीज़ें हैं तो आपको चैलेंजेस में ध्यान रखना चाहिए कि एक तो इसमें आपको हर समय प्रिपेयर रहना होगा, ऐसा नहीं है कि आपने जॉब छोड़ गई, छुट्टी हो गई तो आपको कोई बुला नहीं सकता। दूसरी चीज़ ये है कि आप इसमें ड्यूटी का कोई क्राइटेरिया स्पेशल नहीं होता। हालांकि कई बार ऐसा रेयर केसेस में होता है कि आपको लंबी ड्यूटी करनी पड़े, लेकिन फिर भी ये आप मान के चलें, कई बार स्टूडेंट का कहना है कि आपने जब कोर्स बताया था तो वो वैसे उस समय उसमें चैलेंजेस जो थे वो नहीं बताए, और बाद में जब हमने कोर्स कर लिया, जॉब फील्ड में गए तो पता चला कि वहाँ बहुत सारे चैलेंज हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर बताया आपको कि चैलेंजेस क्या हैं। लंबी ड्यूटी, ज़्यादा पढ़ाई आपको करनी होगी, अपडेट रहना होगा क्योंकि नई नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं, बहुत सारे जो अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन है, अलग अलग जो ऑर्गेनाइजेशन है इंटरनेशनल, उनके क्राइटेरिया हैं, नॉर्म है, वो सब उनसे अपडेट रहना होगा कि आपको क्या करना है और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या नहीं करना है। हेल्थ केयर सेक्टर में स्टाफ कम होने की वजह से वर्कलोड इसमें बहुत रहता है, तो थोड़ा सा आपको उसके बारे में सोचना पड़ेगा। और सैलरी इतनी अच्छी भी नहीं है जितना इसमें काम है, तो थोड़ा सैलरी को लेकर के कंप्रोमाइज़ है। बाकी जब आप धीरे धीरे स्किलफुल हो जाते हैं तो हालांकि अच्छी सैलरी भी अवेलेबल है।
टॉप कॉलेज की हम बात करें वो हम अभी आपको दिखाई देंगे। बाकी असिस्टेंट फोरम में आप हमसे क्या मदद ले सकते हैं, आपने अगर कोर्स कर लिया है या फिर आप कोर्स करना चाहते हैं, दोनों कंडीशन में आप हमें कमेंट बॉक्स में टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। आपकी जो भी क्यूरी है वो हमसे पूछ सकते हैं। मेरा अपना व्यू इस कोर्स को लेकर के जो है वो मैं बता देता हूँ आपको। एक तो कोर्स में फ़ीस थोड़ी सी अगर आप प्राइवेट कॉलेज से कर रहे हैं थोड़ी ज़्यादा पड़ेगी, तो इतना बड़ा कोर्स है नहीं है। बाकी इसमें थोड़ा सा ये है जॉब को लेकर के आप जब नए तो होते हैं फ्रेशर, उसमें इतनी अच्छी जॉब्स नहीं है। बाकी हाँ, वो किसी भी फील्ड में जॉब्स इतनी अच्छी जो सैलरी है वो नहीं है, इसमें भी इसी हिसाब से, लेकिन इसमें हाइक इतनी ज़्यादा नहीं है बाकी फील्ड के मुकाबले। अब क्योंकि जॉब इसमें अवेलेबल इसलिए है कि कोविड आ चुका है, कोविड के बाद से लेकर अब कोविड जाने वाला तो है नहीं, मतलब इन्फेक्शन रेट अगर चले भी, इन्फेक्शन रेट चला भी गया तो इसका वैक्सीनेशन है, स्पेशल वार्ड है, डिटेक्शन है, इन्वेस्टिगेशन है, वो सब चलता रहेगा लाइफ टाइम। जैसे पोलियो और एचआईवी जैसे बीमारी जब आई थी उसके बाद भी आज भी मार्केट में उनको लेकर के सारी चीज़ें अवेलेबल हैं और सब चीज़ें हो रही हैं। तो इससे उम्मीद है कि इसमें आपको जॉब आसानी से मिल जाएगी। बाकी टॉप कॉलेज है, इनकी लिस्ट आपके सामने ही है, जैसे कि ये इरा यूनिवर्सिटी है, आप यहाँ से कोर्स कर सकते हो। उसके अलावा के एम जी यूनिवर्सिटी से कोर्स कर सकते हो। एंड अगर आप चाहो तो निम्स यूनिवर्सिटी जयपुर में है, आप इससे भी कोर्स कर सकते हो। एंड अवध यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट ये है पूरा अवध इंस्टीट्यूट लखनऊ, यहीं से कोर्स कर सकते हो। तो बहुत सारे कॉलेज हैं जो कि मैंने कुछ इसमें से आपको बताएँ, और आप चाहें तो और भी बहुत सारे एक्सप्लोर कर सकते हैं, मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में लिख करके, या फिर टेलीग्राम पे भी आप हमसे पूछ सकते हैं। तो गाइज़ ये था आज का हमारा पूरा डिस्कशन जिसमें हमने बात की मैक्सेट क्लिनिक की तरफ से। आप हमें इसमें वीडियो में रेट करें, लाइक करें, और आपको पसंद नहीं आता तो डिसलाइक भी करें और बताएं कि आपने डिसलाइक क्यों किया है। शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इसके अलावा thank you, all the best. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ में। तो आप हमसे जुड़े रहिए क्योंकि हम हर समय पर ये शॉर्ट टर्म कोर्स जो है वो लेकर आते रहेंगे। बाकी स्पेशल कोर्स की अगर कोई क्यूरी है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। Thank you, all.